जब भी हम थ्री स्टार, फोर स्टार या फाइव स्टार सुनते हैं तो हमारे दिमाग में शानदार होटलों की तस्वीरें आती हैं। लेकिन अंतरिक्ष में असल में कई सितारों के ऐसे सिस्टम होते हैं। ऐसे मल्टीपल स्टार सिस्टम में तारे एक दूसरे से गुरुत्वाकर्षण के जरिए जुड़े होते हैं। NASA ने छह सितारों वाला एक सिस्टम खोजा है। ये सितारे एक दूसरे के चक्कर काटते हैं। ऐसा करते हुए ये ग्रहण लगाते हैं। कमाल की बात यह है कि इन सभी सितारों पर ग्रहण लगता है। अब तक खोजा गया ये ऐसा पहला स्टार सिस्टम है जिसमें छह सितारे ग्रहण में हिस्सा लेते हैं। नमस्ते, मैं आयुष हूँ। साइंसकारी के इस एपिसोड में हम छह तारों वाले सिस्टम की बात करेंगे। इन्हें कैसे खोजा गया, ये तारे कैसे ग्रहण डालते हैं और इनमें क्या खास है। पहले हम ग्रहण वाला अपना कॉन्सेप्ट रिवाइज कर लेते हैं। पृथ्वी सूर्य की परिक्रमा करती है, चांद पृथ्वी के चक्कर काटता है। कभी-कभार तीनों का आमना सामना हो जाता है और ग्रहण पड़ जाता है। आमतौर पर हम दो टाइप के ग्रहण देखते हैं, सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण। कभी-कभी पृथ्वी और सूरज के बीच चांद आ जाता है। ये सूरज की रोशनी को आंशिक या पूर्ण रूप से रोक लेता है, इसे सूर्य ग्रहण कहते हैं। कभी चांद और सूरज के बीच पृथ्वी आ जाती है। चांद पर पड़ने वाली सूरज की रोशनी को पृथ्वी ब्लॉक कर लेती है, इसे चंद्र ग्रहण कहते हैं। बेसिकली जब दो के बीच कोई तीसरा आ जाता है तो ग्रहण हो जाता है। सोचिए, जब छह सूर्य जैसे सितारे एक दूसरे के इर्द गिर्द घूम रहे हों तो कैसे ग्रहण होंगे। NASA ने जो छह सितारा सिस्टम खोजा है उसमें हर तारा कभी ना कभी ग्रहण में भाग लेता है। ये अब तक खोजा गया ऐसा पहला स्टार सिस्टम है। ये Six-star system पृथ्वी से 1900 लाइट ईयर दूर है। अंतरिक्ष में लंबी दूरी नापने के लिए लाइट ईयर यानी प्रकाश वर्ष का इस्तेमाल होता है। लाइट एक सेकंड में लगभग तीन लाख किलोमीटर की दूरी तय करती है। तो सोचिए 1900 सालों में लाइट कितनी दूरी तय करेगी। ये 1900 लाइट ईयर का डिस्टेंस होगा। ये Six-star system जहां मौजूद है उस जगह का नाम है T I C one six eight seven eight nine eight four zero. ये कैसा नाम हुआ यार, ये नाम मुश्किल लग रहा है तो इसका एक दूसरा नाम भी है T Y C seven zero three seven eight nine one. इसी दिन के लिए शेक्सपियर कह गए हैं नाम में क्या रखा है। इस स्टार सिस्टम के बिहेवियर को समझते हैं। इतना तो आप समझ ही गए हैं कि इस सिस्टम में छह तारे हैं, इनका आपस में क्या रिश्ता है। ये छह सितारे दरअसल तीन Binary star के जोड़े हैं। ये Binary star क्या होता है? Binary star यानी ऐसा सिस्टम जिसमें दो तारे एक कॉमन सेंटर के चक्कर काटते हैं। तो Binary star system ऐसा होता है जैसे दो लोग डांडिया खेल रहे हों या एक दूसरे के हाथ पकड़ के गोल गोल चक्कर काट रहे हों। बस तारों के हाथ नहीं होते तो वो एक दूसरे के गुरुत्वाकर्षण के प्रभाव में चक्कर काटते हैं। इस Six-star system में मौजूद तीन Binary star system को ए, बी और सी नाम दिए हैं। सिस्टम ए के दो तारे एक परिक्रमा पूरा करने में एक दशमलव तीन दिन का वक्त लगाते हैं। सिस्टम बी के तारे आठ दशमलव दो दिन में और सिस्टम सी के तारे एक दशमलव छह दिन में परिक्रमा पूरी करते हैं एक दूसरे के इर्द गिर्द। आगे की बात समझने के लिए स्क्रीन पर इमेज को ध्यान से देखिए। तीनों बाइनरी सिस्टम्स में दो तारे तो परिक्रमा कर ही रहे हैं। सिस्टम ए और सी एक दूसरे की परिक्रमा भी कर रहे हैं। ए और सी हर चार साल में एक परिक्रमा पूरी करते हैं। ये दोनों मिलकर एक चार सितारा सिस्टम बनाते हैं। इसे एसी सिस्टम नाम दे दिया गया है फिलहाल।
अब बी सिस्टम वाला जोड़ा और एसी सिस्टम भी एक घेरे में घूम रहे हैं। इनकी एक परिक्रमा पूरी होने में लगभग 8000 साल का वक्त लगता है। तो ऐसा है कि तीन जोड़े हैं, हर जोड़े में दो लोग गोल गोल डांडिया खेल रहे हैं। जोड़ा ए और जोड़ा सी एक दूसरे के गोल गोल भी घूम रहा है और ये एसी की चौकड़ी और बी की जोड़ी आपस में भी चक्कर काट रही है। कुल मिलाकर इस Six-star system में बढ़िया वाला डांस चल रहा है। पहले भी ऐसे छह तारों वाले सिस्टम देखे गए हैं, लेकिन ये वाला खास है। ये वाला पहला ऐसा सिस्टम है, ये बात बार बार दोहराई जा रही है, जिसमें सभी तारे एक दूसरे के आगे पीछे से गुजरते हैं, मतलब सभी पर ग्रहण पड़ता है। कम से कम पृथ्वी से देखने पर तो ऐसा ही लग रहा है। इसकी खोज कैसे हुई? इस Six-star system को बाहरी ग्रह खोजने वाली एक Satellite ने ढूंढा है। पहले हमें सौरमंडल के ही ग्रह सिर्फ पता थे। उन्नीस सौ बानवे में पहली बार सौरमंडल के बाहर के ग्रहों की पुष्टि हुई। हमारे सौरमंडल से बाहर मौजूद ग्रहों को एक्सोप्लैनेट कहते हैं। 2018 में NASA ने स्पेसएक्स की मदद से एक Satellite लॉन्च की। इस Satellite को खास तौर पर अंतरिक्ष में एक्सोप्लैनेट ढूंढने के लिए बनाया गया था। इसका नाम है transiting exoplanet survey satellite, short form T E S S, TESS. इसी Satellite ने ये छह सितारा सिस्टम खोजा है। दरअसल एक्सोप्लैनेट खोजने के लिए TESS जैसी Satellite लाइट डिप का पता लगाती हैं। लाइट डिप यानी रोशनी में आने वाली कमी। Satellite से तारों की रोशनी पर नजर रखी जाती है। जब भी कोई एक्सोप्लैनेट परिक्रमा करते हुए किसी तारे के सामने से गुजरता है तो उस तारे की रोशनी में कमी आ जाती है। इसे ही लाइट डिप कहते हैं। इसी रोशनी की कमी से TESS को पता चलता है कि वहां कोई एक्सोप्लैनेट मौजूद है। इसी लाइट डिप वाले सिद्धांत से वैज्ञानिक Binary star system भी खोजते हैं और इसी सिद्धांत की मदद से यह छह तारे वाला सिस्टम खोजा गया है। इसे खोजने वाली टीम का नेतृत्व दो वैज्ञानिक कर रहे हैं। पहले हैं डेटा साइंटिस्ट ब्रायन पॉवेल और दूसरे हैं एस्ट्रोफिजिसिस्ट वेसेलिन कॉस्टोव। इन वैज्ञानिकों ने अपनी ये खोज दी एस्ट्रोनॉमिकल जर्नल में प्रकाशित की है। ये छह ग्रहण वाले तारे सिर्फ देखने और सोचने में ही मजेदार नहीं हैं। एस्ट्रोनॉमर्स यानी खगोल वैज्ञानिकों को इन ग्रहणों से कई बातों का अनुमान लगाने में मदद मिलती है। ग्रहण की गहराई और समय अवधि से सितारों के आयाम, द्रव्यमान और सापेक्षिक तापमान का पता लगता है। इस जानकारी से इन सितारों के मॉडल्स तैयार होते हैं और इससे हमारी समझ में इजाफा होगा कि ऐसे स्टार सिस्टम्स आखिर बनते कैसे हैं। अभी तक इस बात की पुष्टि नहीं हुई है कि इस Six-star system में कहीं कोई एक्सोप्लैनेट यानी कोई ग्रह है या नहीं। वैज्ञानिकों को लगता है कि अगर वहाँ कोई ग्रह है तो इसके सी बाइनरी सिस्टम में होने की ज़्यादा संभावना है। सिस्टम ए और सिस्टम बी एक दूसरे के बहुत करीब हैं। अगर ए और बी में कोई ग्रह होगा तो या तो वो बाहर फेंक दिया गया होगा या उसे चार में से किसी एक सितारे ने निगल लिया होगा। अगर सिस्टम सी में कोई ग्रह होगा तो वहां से आसमान का नज़ारा देखने लायक होगा। यहाँ रहने वालों को आसमान में दो बड़े सूर्य दिखेंगे, इसके अलावा चार बहुत चमकदार सितारे दिखेंगे। ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में बताइए। इसे देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।